हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Sahil Khanna और स्वागत है आपका SocialMedia एंटरप्रेन्योरशिप की सीरीज के अगले पार्ट के अंदर। अगर आप सीरीज को बीच में से देख रहे हो तो मैं रिकमेंड करूंगा कि इसको स्टार्टिंग से देखो, आई बटन में आपको लिंक मैं दे देता हूं। तो आज हम बात करेंगे editing के बारे में, किस तरीके से आपको editing करनी चाहिए। तो editing मेरा पर्सनली मानना है, editing is a skill. Tool का कोई फर्क नहीं पड़ता, चाहे आप premier pro यूज करो, फाइनल कट करो, चाहे मोबाइल से यूज करो, आई मूवी यूज करो, आप दुनिया का कोई भी सॉफ्टवेयर यूज करो, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो है स्किल। editing में होता क्या है मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। जैसे कि मान के चलते हैं ये मेरी अभी वीडियो है, तो ये वीडियो एक टाइमलाइन होती है, पूरी की पूरी वीडियो है। इसके अंदर मैंने बहुत सारे कट्स लिए होंगे, बहुत बार मैंने कुछ गलत बोला होगा, बहुत कुछ किया होगा इस वीडियो के अंदर, ठीक है। तो अब क्या करना है, जैसे कि मैंने अभी क्या किया, अब क्या करना है, ठीक है। तो अब ये जो किया है मेरे को, ये लॉजिकली इसको काटना है मेरे को। तो अगर मुझे ये वाली चीज को काटना है तो मैं कोई भी editing टूल लूंगा, उस गंद को काट दूंगा। तो गंद को काटने के लिए हेल्प करता है आपका कोई भी editing टूल, चाहे आप दुनिया का कोई भी यूज कर लो। और उस गंद को किस तरीके से काटना है, किस स्मार्ट तरीके से काटना है, वो over the period of time आपका स्किल डेवलप होता चला जाता है। तो मेरा रिकमेंडेशन क्या है, आप कोई भी टूल यूज करो, चाहे फोन से एडिट करो, कहीं से भी करो, पर अपने आप को डेवलप करते जाओ। आपको क्या करना है, आप कोई भी वीडियो देखो यूट्यूब पे, कुछ भी देखो, तो आपको जानना है कि कब वो कट हो रहा है, कब नहीं हो रहा है। अगर आप यूट्यूब पे कंटेंट क्रिएटर बनना चाहते हो तो मान के चलो सामने कैमरा है, अभी मैं कैमरे से बात कर रहा हूं, तो आपको देखना है कि मेरा कैमरा कहां पड़ा है, यहाँ पे कैमरा पड़ा है, आपको कैमरे की नजर से देखना है। अभी मैंने पीछे ग्रीन स्क्रीन यूज कर रखी है, तो आपको ये देखना है कि पीछे ग्रीन स्क्रीन है, असली में कुछ नहीं है। लाइट्स कहां से आ रही है, शेडोज कहां क्रिएट हो रही है, तो लाइट्स कहां से आ रही होगी, आपको ये सारी सारी चीजें समझनी है। अगर आप इस चीज को समझने लग गए ना, आपका स्किल डेवलप होना शुरू हो जाएगा। तो चलो मैं आपको समझाने के लिए सारे editing टूल का जुगाड़ बता देता हूं। जैसे कि हमने इस वीडियो को लेके गए, जहां पे भी गन पार्ट था, हम premier pro के अंदर लेके गए इस वीडियो को। हम ले जाने के बाद में यहाँ पे आप एक साइड पर देखोगे बहुत सारे टूल्स हैं। अब बहुत सारे टूल्स का आप यूज कर सकते हो अगर आपको एडवांस लेवल पे जाना है, पर मेरा मानना है कि अगर आपको क्विकेस्ट तरीका करना है तो आपको दो चीजें सीखनी है। एक क्या सीखना है, कट। बहुत सारे टूल्स के अंदर कट होता है, किसी के अंदर ब्लेड होता है, कट और सिलेक्ट, बात खत्म। आपको क्या करना है, जो भी गन पार्ट है उसके स्टार्टिंग में कट मारना है, उसके एंड में कट मारना है, उसको डिलीट मार देना है, बात खत्म। अगर आप premier pro यूज कर रहे हो तो जब आप कट मारते हो तो बीच में गैप बन जाता है, आपको उस गैप को डिलीट करना होता है, जिसको कहते हैं रिपल डिलीट, या फिर आप शॉर्टकट का यूज करके डायरेक्टली उस गैप को खत्म कर सकते हो। तो आपको क्या करना है, वीडियो को सीधा ड्रैग एंड ड्रॉप करो टाइमलाइन के ऊपर। टाइमलाइन के अंदर जितने भी कूड़े हैं उसको कट कट मार के डिलीट मारते जाओ, आपकी फाइनल वीडियो तैयार हो जाएगी। अगर मैं final cut pro की बात करके चलता हूं, अगेन यहाँ पे मैं टाइमलाइन पे लेके जाऊंगा, सबकी टाइमलाइन एक जैसी होती है, इंटरफेस बस थोड़ा सा अलग होता है। मैं final cut pro के अंदर टाइमलाइन के ऊपर वीडियो को लेके जाऊंगा, यहाँ पे ब्लेड होता है, मैं ब्लेड लूंगा, ब्लेड को सिलेक्ट करूंगा, कट मारूंगा, जैसे ही मैं डिलीट मारूंगा, इसकी होती है मैग्नेटिक टाइमलाइन।
यहाँ पे बीच में गैप नहीं बनता, अपने आप ही वो चिपक जाता है। तो यहाँ पे वीडियोस चिपकती चली जाएगी और मेरे कट बन के फाइनल वीडियो बन जाएगी। अभी आप जो वीडियो देख रहे हो उसमें क्या किया गया है, मैंने एक शूट करी है पूरी की पूरी वीडियोस, इसके अंदर मैंने बहुत सारे कट्स लिए, जो भी कट लिए उस कट को हमने काट दिया है। पीछे मैंने ग्रीन स्क्रीन यूज करी है, ग्रीन स्क्रीन को काटने के लिए हमने ग्रीन स्क्रीन का इफेक्ट यूज किया है। तो जितने भी टूल्स होते हैं उसके अंदर इफेक्ट पैनल भी होता है, तो आप इफेक्ट पैनल के अंदर जाओगे तो वहां पे आपको बहुत सारी चीजें मिलेगी। ग्रीन स्क्रीन को काटने के लिए हम जो टूल यूज करते हैं उसको कहते हैं कीयर। आपको मेरा पर्सनली मानना है जो भी आप टूल यूज करो उसको पूरा एक्सप्लोर करो। एक आप यूट्यूब पे वीडियोस देख सकते हो कि टूल को कैसा यूज करते हैं वेला वेला, पर मेरा मानना है अगर जेन्युइनली सीखना है तो एक्सप्लोर करो टूल को। इफेक्ट पैनल के अंदर जाओ और उस टूल के सारे इफेक्ट्स को ड्रैग एंड ड्रॉप करके देखो। ऑल्दो उसके अंदर बताते भी है टूल का फायदा क्या है। तो जैसे एग्जांपल के लिए premier pro पे गए, आप इफेक्ट्स पैनल के अंदर गए, वहां पे आपने कीयर सर्च मारा, कीयर पे लगा दिया। अब उसके बाद जब भी आप कोई भी इफेक्ट लगाते हो उसके अंदर प्रॉपर्टीज आती है, कुछ कुछ ना कुछ चेंज करने के ऑप्शन आते हैं। तो मेरा मानना है उसको 100% फुल करके देखो और एकदम जीरो करके देखो और लाइव देखो कि वीडियो के ऊपर क्या फर्क पड़ रहा है। जो फर्क पड़ रहा है आपको अपने आप पता लग जाएगा ये इफेक्ट करता क्या है। बात खत्म। मेरा मानना है इसी तरीके से आप सारे इफेक्ट्स को सीख सकते हो। ये premier pro का तरीका था। अगर मैं फाइनल कट में जाता हूं तो फाइनल कट में इफेक्ट पैनल थोड़ा सा अलग जगह पे है, वहीं से मैं इफेक्ट पैनल के ऊपर ड्रैग करता हूं इफेक्ट को, बस ऊपर ऑप्शन आता है और काम हो जाता है। अगर मैं फाइनल कट की बात करके चलूं तो वहां पे ग्रीन स्क्रीन काटना रिलेटिवली आसान है। मुझे पर्सनली आसान लगता है क्योंकि मैं फाइनल कट बहुत ज्यादा यूज करता हुआ आया हूं। अभी ये जो वीडियो एडिट हो रही है premier pro पे एडिट होगी, जो आपको फाइनल आउटपुट मिलेगा। पर अगर इससे पहले की सारी वीडियोस की बात करके चलते हैं, वो सारी की सारी वीडियोस हमारी एडिट हुई है final cut pro के ऊपर। तो यहाँ पे आप देखोगे बहुत सारे और भी इफेक्ट्स हैं, आप इनमें से सारे इफेक्ट्स को देख सकते हो और सबके इफेक्ट्स पैनल के अंदर सेटिंग्स के ऑप्शन आते हैं। अगेन आप इसको ऊपर नीचे करके चेक कर सकते हो। दूसरी चीज, कट के बीच में क्या हो, जैसे कि मैंने अभी बोला हाय गाइस, मेरा नाम है Sahil Khanna और आज हम बात करेंगे के बारे में, ठीक है। अब ये जो बीच में कट था, इस कट को छुपाने के लिए मैंने एक बीच में इफेक्ट लगाया जिसको हम कहते हैं ट्रांजिशन। जब दो कट के छुपाने के लिए बीच में कोई भी चीज लगेगी उसको हम ट्रांजिशन कहेंगे। अगर मैं final cut pro की बात करके चलूं तो उसका ट्रांजिशन का पैनल अलग है, वहां पे बहुत सारे ट्रांजिशन है। गैप के बीच में ड्रैग एंड ड्रॉप करके देखो, आपको पता लगेगा कौन सी चीज कैसे काम करती है। यहाँ पे आप देखोगे इसको छोटा बड़ा इफेक्ट की ड्यूरेशन को भी आगे पीछे कर सकते हो आप। अगर मैं premier pro की बात करके चलता हूं, यहाँ पे भी यही सेम सीन है। अगर कोई मोबाइल ऐप की बात करके चलता हूं, वहां पे भी सेम सीन है। सब में सब कुछ सेम है, ठीक है। अगली चीज क्या है, अब मैंने क्या किया, मैंने पूरी पूरी वीडियो में गंद हटा दिया, एक वीडियो टाइमलाइन प्रॉपर बन गई है मेरी। अब मुझे उसके ऊपर टाइटल लगाने हैं। टाइटल मतलब जो लिखा हुआ आ रहा है वीडियोस के ऊपर, मेरे को वो सब कुछ लगाना है, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा उसको लिखने के लिए, तो मैं टाइटल जगह पे जाऊंगा, हर एक के अंदर अलग अलग जगह पे टाइटल्स होते हैं, तो मैं टाइटल्स पे जाऊंगा, मैं टाइटल्स को ड्रैग एंड ड्रॉप करूंगा, उसके अंदर जो मेरे को लिखना होगा मैं लिख दूंगा।
मेरे पास फाइनल कट के अंदर बहुत सारे टाइटल्स पड़े हैं, बहुत सारे टाइटल पैक्स मैंने ले रखे हैं, तो मेरे को सिर्फ ड्रैग ड्रॉप करना होता है जो कि बना हुआ है, मेरे को सिर्फ क्लिक करके डबल क्लिक करके चेंज करना होता है, मेरी वीडियो हो जाती है, खत्म। अगर मैं दूसरे एंड पे बात करके चलूं premier pro की, तो premier pro में दो ऑप्शन है। एक तो आप खुद से टाइटल, नीचे आप देखोगे ऑप्शन के अंदर टाइटल का ऑप्शन है, वहां से आप टाइटल क्रिएट कर सकते हो, एक ऑप्शन ये है। पर दूसरा ऑप्शन क्या है, आप बहुत सारे प्रीलोडेड टाइटल्स उठा सकते हो इंटरनेट से और उसको डाल के उसको यूज कर सकते हो। तो मेरे हिसाब से अगर प्रीलोडेड सारा का सारा काम करोगे आपको मेहनत ज्यादा नहीं करनी पड़ेगी। अगर मैं दूसरे फोन वन टूल्स की बात करके चलूं तो इसके अंदर भी होता है, आप इसके अंदर भी ये सारी सेम चीजें कर सकते हो, ठीक है। अब मैंने क्या किया, मैंने वीडियो ली, उसके अंदर कूड़ा हटाया, अगर मुझे बीच में ट्रांजिशन लगाने थे मैंने ट्रांजिशन लगाए, उसके बाद मैंने उसके ऊपर अगर कुछ इफेक्ट विफेक्ट लगाने थे इफेक्ट विफेक्ट लगाए, उसके बाद मैंने उसके ऊपर टाइटल्स लगाए, मेरी वीडियो कंप्लीट हो गई। अगर मैं चाहूं तो यहीं पे इसको फाइनल निकाल सकता हूं। तो मतलब अभी क्या है, जो मैंने कट कट मारे हैं ना, ये कट कट ही मारे हैं, मेरे ये फाइनल वीडियो नहीं बनी है जिस वीडियो को मेरे को अपलोड करना है। तो उसको क्या कहते हैं, रेंडरिंग करना, एक्सपोर्ट करना। तो सबके अंदर अलग अलग एक्सपोर्ट के ऑप्शन है। अगर मैं फाइनल कट में जाता हूं तो फाइनल कट के अंदर अलग से ऑप्शन आता है, मैं वहां से जाके फाइल को एक्सपोर्ट कर सकता हूं। मेरा मानना है कि H dot two sixty four codec को यूज करो, उससे फाइल साइज रिलेटिवली कम बनता है, तो अगर आप उस कोडेक को यूज करोगे बेटर रहेगा। अगर मैं premier pro की बात करके चलता हूं तो यहाँ पे भी वही आपको एक्सपोर्ट करना है और एक्सपोर्ट करके आप उसी तरीके से सेव कर सकते हो। अगर मैं फोन की किसी बात करके चलूं तो वहां पे भी एक्सपोर्ट का ऑप्शन आता है, वहां से भी आप इस सारी सेम चीज को कर सकते हो। सेम तरीका है हर जगह पे, सारे टूल सेम है, कोई अलग नहीं है। बस क्या होता है, कोई चीज उठ के कहीं चली जाती है, कोई चीज उठ के कहीं चली जाती है, कहीं कहीं के अंदर कुछ कुछ फीचर्स होते हैं जो कि अलग बनाते हैं उसको। जैसे हम Premiere Pro versus Final Cut की बात करके चले, वहां पे मैग्नेटिक टाइमलाइन है, वो मैग्नेटिक टाइमलाइन नहीं है। मेरे को पर्सनली ज्यादा ऑप्टिमाइज लगता है फाइनल कट, क्योंकि मैं एप्पल यूज करता हूं तो उसके अंदर आराम से काम हो जाता है। पर premier pro जो अभी हमने एडिटर रखा है वो premier pro पसंद करता है तो वो premier pro पे काम करता है। कोई फर्क नहीं पड़ता मेरे हिसाब से, किसी भी टूल को आप यूज कर सकते हो, ठीक है। अब ये इतनी नॉर्मल चीज, जैसे मैं बोल रहा था वैसे वीडियो बन रही थी और सारा का सारा काम चल रहा था, जिस इसको हम कहते हैं लीनियर टाइमलाइन, ठीक है। ये जो हमने बनाई है ना, कट कट करके बनाई है ना, इस चीज को कहते हैं टाइमलाइन। अब दूसरी चीज क्या आती है, नॉन लीनियर टाइमलाइन, जहां पे कोई भी चीज कभी भी हो रही है, कोई चीज आगे आ रही है, कोई चीज पीछे आ रही है। मतलब जैसे कि मान के चलो, एक था राजा एक थी रानी, दोनों मर गए, खत्म कहानी, ये लीनियर टाइमलाइन है। अब दोनों मर गए, खत्म कहानी, दोनों मर गए, एक था राजा एक थी रानी, दोनों साथ में जी रहे हैं, दोनों को प्यार हुआ है, या फिर दोनों को प्यार हुआ है, दोनों साथ में जी रहे हैं, उसके बाद फिर वो मर गए, फिर उनके बच्चे बड़े हो गए और उनके बच्चे उनके प्यार की यादें देख रहे हैं। तो ये चीजें आपने मूवीज में देखा होगा। ये जो चीजें होती है ना, इसको कहते हैं नॉन लीनियर टाइमलाइन। अगर एग्जाम्पल देखना है तो मेरे हिसाब से थ्री इडियट से अच्छा एग्जाम्पल कोई नहीं है। वहां पे क्या हो रहा है, एक चीज प्रेजेंट में चल रही है, एक चीज पास्ट में चल रही है और चीजें साथ के साथ चलती जा रही है, तो इसको कहते हैं नॉन लीनियर टाइमलाइन। अगर आप व्लॉग टाइप का कंटेंट बनाते हो तो उसके अंदर नॉन लीनियर टाइमलाइन को यूज कर सकते हो, शॉर्ट फिल्म्स बनाते हो नॉन लीनियर यूज कर सकते हो। अगेन वही सेम चीज है, अगर आपको अपनी एक टाइमलाइन बनानी है, लीनियर है, अब उसके अंदर अगर आपको कोई चीज़ आगे पीछे करनी है, आप आगे पीछे कर सकते हो। जैसे एग्जांपल के लिए मैं अपने Sahil Khanna वाला कोई भी व्लॉग खोल लेता हूँ, उसको हमने premier pro पे कट मार दिया, ये सारा का सारा कट हो गया। कट मारने के बाद में आपको वही चीज़ मुझे आगे लेके जानी है, ये चीज़ मैं चाहता हूँ स्टार्टिंग में इंट्रो में दिखाई दे, तो मैं क्या करूंगा, उसको ड्रैग करके टाइमलाइन के आगे ले जाऊंगा, बात खत्म हो गया। तो अगर आप इसको देखोगे तो क्या होगा, स्टार्टिंग में ये चीज होगी, बाद में कुछ होगा। तो इसको हम कहते हैं नॉन लीनियर टाइमलाइन क्रिएट करना। अगेन ये चीज स्किल है, टूल का यूज नहीं है। टूल कोई भी यूज कर सकता था, मेरा पर्सनली मानना है। तो यहाँ पे आपको स्किल डेवलप करना है कि किस तरीके से एडिट करना है और कैसे होगा। आपको मूवीज को उस तरीके से देखना है एडिटर के तरीके से। आपको वीडियोस देखनी है, ब्लॉग्स देखने हैं। मैं बहुत सारी मूवीज, शॉर्ट फिल्म, ब्लॉग्स देखता हूँ। क्यों? क्योंकि मेरा दिमाग खुलता है। मेरा Sahil Khanna वाला जो चैनल है वो जाके चेक करो, आपको वहां पे समझ में आएगा मैंने हर वीडियो ऑलमोस्ट अलग तरीके से एडिट करी है, क्योंकि मैं अपनी खुद की लर्निंग कर रहा हूँ। मैं हर चीज अलग अलग तरीके से करता हूँ। मेरा मानना है पर्सनली व्लॉग व्लॉग टाइप की दुनिया के अंदर तीन चीजें ज्यादा जरूरी है। ये चीज मैंने राजू हिरानी के इंटरव्यू में देखी थी, थ्री इडियट्स वाले की। तो उन्होंने बोला था अगर किसी सीन के अंदर कोई इंफॉर्मेशन है जिसकी वजह से स्टोरी आगे बढ़ रही है, या फिर कोई इमोशन है, या फिर कोई एंटरटेनमेंट है, उस फ्रेम को रखता हूं, वरना सब कुछ काट देता हूं। तो मेरा भी मानना यही है। तो नॉर्मली जो मेरी वीडियोस होती है व्लॉग वाली, वो ऑलमोस्ट डेढ़ डेढ़ घंटे की होती है और मैं उसको काट के आठ मिनट तक ले आता हूँ। तो इतनी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। इस चक्कर में आप देखोगे उस चैनल पे ज़्यादा वीडियोस नहीं डाल पाता, क्योंकि मेरा फुल टाइम काम तो है नहीं और मेरे पास टाइम है नहीं ज़्यादा। तो शूट हो रखी है मेरे पास वीडियोस बहुत सारी पड़ी है, मैं कहूँगा सात से आठ वीडियोस पड़ी होगी मेरे पास इस टाइम पे भी, पर मैं डाल ही नहीं पा रहा क्योंकि मेरे को टाइम नहीं मिल पा रहा। अब दो चीज़ें और बताना चाहूँगा वीडियोस को और इंप्रूव करने के लिए। एक क्या है, एक आप स्टॉक वीडियो स्टॉक फोटोज का यूज कर सकते हो। बहुत सारी साइट है जो कि आपको स्टॉक वीडियो स्टॉक फोटोज देती है, जो कि फ्री वीडियोस होती है बेसिकली। उसको लो और टाइमलाइन के ऊपर डाल दो। तो अभी आप देख रहे हो दो ऑप्शंस है, ऊपर की साइड पे सारी वीडियोस आ रही है, नीचे की साइड पे सारी ऑडियोज आ रही है। तो जितनी भी आप एक के ऊपर एक ओवरलैप करते चलाओगे, ये लेयर्स वाला सिस्टम है। जैसे कि एक है, इसके ऊपर एक और आ गई, इसके ऊपर एक और आ गई, इसके ऊपर एक और आ गई। जो सबसे ऊपर होगा वो नीचे वाले को छुपा देगा। अगर आप ऊपर वाले की ट्रांसपेरेंसी को कम करते हो तो नीचे वाला आपको दिखने लग जाएगा, ठीक है। तो एक तरह की पन्नी है, जैसे कॉपियों के ऊपर पन्नियां चिपकी होती है ना, ये एक तरह की लेयर वही पन्नी है। अब जितनी पन्नियां लगाने चाहते हो उतनी पन्नियां ऊपर लगा दो। तो जो आपकी वीडियो है उसके ऊपर अगर आप कोई स्टॉक वीडियो डालना चाहते हो तो सिर्फ ड्रैग एंड ड्रॉप करके उस जगह के ऊपर सेट कर दो, हो गया काम। अब अगर आपको स्टॉक म्यूजिक लगाना है, सर्च मारो, बहुत सारा आपको फ्री म्यूजिक मिलेगा, आप जाओ नीचे सेट कर दो, अपनी वीडियो के ऑडियो वाली जगह के ऊपर लगा दो उसको, बस। अब एक ध्यान देखना कि जब आप ऑडियो लगाओगे तो उसकी आवाज को कम कर देना अगर कोई बंदा बोल रहा है। अगर मैं अभी बोल रहा हूं और जैसे पीछे म्यूजिक देखो कितना लाउड हो गया है, तो आपको मेरी आवाज ढंग से साफ नहीं आ रही होगी। पर अगर मैं इसको कम कर देता हूं तो अब आपको मेरी आवाज एकदम प्यार से आ रही होगी, समझ में आ रही होगी। क्यों आ रही होगी? क्योंकि मैंने ऑडियो कम कर दिया। तो यहाँ पे आप देखोगे आवाज को कम करने का ऑप्शन है, वहां से आप आवाज को कम कर सकते हो। सेम यही चीज final cut pro के अंदर भी है। यहाँ पे ऊपर वीडियो है, नीचे ऑडियो है, सारा का सारा सेम सीन है। अगर मैं फोन की बात करके चलता हूँ तो यहाँ पे भी फोन है। कईयों में क्या होता है, कईयों में टाइमलाइन थोड़ी सी उल्टी हो जाती है कि अगर आप एक फ्रेम रखते हो वीडियो का, उसके ऊपर अगर कोई लगाते हो तो वो लॉजिकली उसके नीचे लगता है। कईयों के अंदर होता है, कईयों के अंदर नहीं होता, पर लेयर सिस्टम वही रहता है। कईयों की लेयर उल्टी चलती है, कईयों की लेयर सीधी चलती है।
बस editing सीख चुके हो आप। अब इसके अंदर बहुत सारी एडवांस टेक्निक्स है, जैसे कि म्यूज़िक के ऊपर कटिंग करना। म्यूज़िक के ऊपर कटिंग करना कोई चीज़ नहीं है, बीट आ रही है, वहाँ पे आपका फ्रेम चेंज करना है आपको। Sahil Khanna वाले ब्लॉग्स देखना आपको समझ में आएगा क्या चीज़ हो रही है, बीट के ऊपर चीज़ें चेंज हो रही है। एक चीज़ होती है कलर ग्रेडिंग। कलर ग्रेडिंग में मैं भी महारत नहीं पा चुका अभी तक, ऑलमोस्ट मुझे बहुत टाइम हो गया, मैं कहूँगा कलर ग्रेडिंग करते करते मुझे डेढ़ दो साल हो गए और मैं बहुत ज़्यादा अच्छा हो चुका हूँ कलर ग्रेडिंग पे, पर मैं कहूँगा नहीं कि मैं उस लेवल का बंदा हूँ इस टाइम पे आपको कलर ग्रेडिंग सिखाने के लिए। कलर ग्रेडिंग से आप पूरी वीडियो की थीम वीम चेंज कर सकते हो, चीज़ों का कलर चेंज कर सकते हो, बहुत कुछ कर सकते हो। कभी करूंगा, ढंग से सीखूंगा तो मैं पक्का आप लोगों को सिखाऊंगा कलर ग्रेडिंग किस तरीके से करी जाती है, क्योंकि हर चीज़ की कलर ग्रेडिंग अलग है, हर टूल अलग है कलर ग्रेडिंग का। दा विंची रिजॉल्व सबसे अच्छा टूल माना जाता है कलर ग्रेडिंग के लिए अगर आपको सीखना है तो। अगेन दा विंची रिजॉल्व में भी अगर आप एडिट करते हो सेम तरीका है, कोई अलग नहीं है, सारे के सारे टूल सेम है। तो ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूं आपको पूरी editing समझ में आ गई होगी किस तरीके से editing करते हैं। अभी जाओ, जो भी आपको editing टूल लेने हैं आप लो, editing करना शुरू करो। कोई भी टूल लो, सबके सब सेम है। कईयों में इफेक्ट्स कम आते हैं, कईयों में ज्यादा आते हैं, किसी में टाइटल्स प्रीलोडेड होते हैं, कईयों में आप बाद में लोड कर सकते हो, बस ये फर्क पड़ता है और कुछ नहीं पड़ता है। उम्मीद करता हूं मजा आया होगा। लाइक कर देना, शेयर कर देना ताकि और लोगों को भी हेल्प हो पाए। कमेंट बताना अगर आप और कुछ सीखना चाहते हो editing के अंदर, कुछ डोमेन के अंदर अगर कुछ रह गया हो तो। मैं पूरा tutorial बनाने के मूड में नहीं था, मेरे हिसाब से टाइम वेस्ट होती है वो चीज़, क्योंकि मेरा मानना है कि आपको एक्सप्लोर करना चाहिए खुद से, तभी आप उस चीज़ को ढंग से सीख पाते हो, क्योंकि टूल रटेगा तभी आप उस चीज़ को आराम से कर पाओगे, क्योंकि फिर आपकी क्रिएटिविटी चलेगी। और मेरे हिसाब से editing में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ही क्रिएटिविटी, टूल नहीं है। तो जितना आपको टूल समझना था, मैंने कोशिश करी है आपको इस चीज़ के लिए टूल सिखाने की। बाय, गुड नाइट, शबा खैर, खुदा हाफिज, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, जब भी आप वीडियो को देख रहे हैं।